हाय दोस्तों, welcome to my Dvija. Baby bathing को लेके बहुत सारे क्वेश्चंस हर नए मम्मी पापा के दिल में आते हैं। इस पर्टिकुलर video में जानेंगे पांच ऐसे इजी तरीके जिससे आप बच्चे को बहुत मस्त और कंफर्टेबली नहला सकते हो। तो ये video शुरू करते हैं। नहाने के पहले बेबी मालिश, बेबी मालिश रिलेटेड video हम लोग कर चुके हैं। बेबी मालिश के पहले क्या करना है, बेबी मालिश के बाद में क्या करना है। इस video में जैसे मैंने आपको बताया, हम लोग वो सारी चीजें जानेंगे जो बादिंग के अराउंड है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल, क्या baby bathing कंपलसरी सुबह में ही होना चाहिए? The answer is no. एकदम सुबह baby bathing होना चाहिए, थोड़ा लेट होना चाहिए या शाम में भी होना चाहिए, it's individual's choice. जैसे मुझे एक कपल ने बीच में बोला था कि मेरा बच्चा सुबह में नहाते वक्त बहुत रोता है, तो मैं उनको बोली कि आप प्लीज इवनिंग, मतलब अर्ली इवनिंग चार साढ़े चार पाँच के आसपास बच्चे को नहलाने का कोशिश करो, might be your baby will be very comfortable. और उन्होंने बोला हाँ, बच्चा तो बहुत अच्छे से नहा रहा है। That can be one of the ways. जिसका बच्चा नहाना बहुत एंजॉय करता है, क्या हम बच्चे को दिन में दो बार नहला सकते हैं? Yes. In fact bed time schedule, अगर किसी का बच्चा सोने में थोड़ी ज्यादा तकलीफ दे रहा है तो बच्चे को सुलाने से पहले इधर गर्म पानी से स्पंजिंग करना या माइल्ड बादिंग, और उसके बाद बच्चे को सुलाना, तो बच्चे बहुत पीसफुली सोते हैं। But again it's a trial and error, अपने अपने बच्चे को, बच्चे के हिसाब से। तो मैं यहाँ पे अपने आसपास बहुत सारी चीजें लेके बैठी हुई हूँ, तो आपको वो सारे पांचों तरीके बताऊंगी जिससे आप बच्चे को बहुत अच्छे से नहला सकते हो। सो फर्स्ट तरीका जो बहुत कल्चरली यूज तरीका है, ये तरीका आप लोग तभी कर सकते हो जब भी आपके घर में कोई एक्सपीरियंस्ड इंसान या बच्चे को नहलाने के लिए कोई मौसी आ रही है, या आप खुद नहलाने वाले हो बट आपके साथ कोई हेल्प अवेलेबल है, जैसे आपका हस्बैंड या कोई मग से पानी डाल सकता है। So what the technique is, तो दोनों पाँव को स्ट्रेट रखना। अभी यहाँ पे मैंने जीन्स पहनी हुई, यूजुअली पाँव नेकेड करते हैं, यहाँ तक कपड़े को फोल्ड कर देते हैं। आपको कोई पतला मलमल का कपड़ा, ये मेरा पतला कॉटन का दुपट्टा है जो बहुत बार धो धो के एकदम सॉफ्ट हो गया है, which you can use as a towel, उसको आप रोल करके आपके थाइस के ऊपर रख दो ताकि पानी थोड़ा बहुत ऊपर भी आए तो आपके कपड़े गीले नहीं होने चाहिए। मालिश किया हुआ बच्चा है तो संभाल के फर्मली उठाना और आप बच्चे को पाव के ऊपर रख दो। ओके, पाव के ऊपर रखने के बाद सबसे पहले आपको शैम्पू लेना है। You can take baby shampoos, you can take baby's head to toe body bath wash, body washes, you can use soap, कोई भी चीज कर सकते हो, बट बच्चों के सोप सेपरेट रहते हैं। जैसे my Dvija has got baby soap जो होममेड है, hardly shea butter, coconut oil, ऐसी चीजों से बनाया गया है and absolutely no chemicals we have used for that.
तो आप वो भी soap top to toe use कर सकते हो बच्चों के लिए। तो सबसे पहले हेड वॉश, ये पोजीशन आपके लिए काफी कंफर्टेबल रहेगा। सिर्फ अगर आपको स्टिचेस में पेन है तो this can be little difficult, because इसके लिए आपको बाथरूम में जमीन पर बैठना पड़ता है। ओके, आप बैठने के लिए स्लाइट कोई हाइट वाला चीज लेके भी बैठ सकते हो। सो, बच्चे के सिर के ऊपर पहले पानी सो, सोप लगाना है, याद रखना नेक is supported. और फिर आप आपके साथ जो भी हेल्प है उनको बोल दो कि सिर के ऊपर पानी डाल दे। तो can hold it like this और सिर के ऊपर पानी, या नीचे से पकड़ के सिर को अच्छे से वॉश कर दो। याद रखना पानी मुंह के ऊपर नहीं आना चाहिए। उसके बाद ऐसे हाथ रख के पूरे बॉडी के ऊपर पानी। बाय the way, पानी कितना गर्म होना चाहिए? बच्चों के लिए बहुत गर्म पानी यूज नहीं करना है, उतना ही गर्म पानी होना चाहिए जितना आपको हाथ डालने के बाद कंफर्टेबल लगता है। और एक ट्रिक, वो पानी बच्चे के लिए कंफर्टेबल है कि नहीं आप लोग कैसे चेक कर सकते हो? पहले पानी सिर्फ बच्चे के पाव पे डालो। अगर बच्चे ने सडनली उचक के दचक के पाव पास में ले लिया या बेबी is uncomfortable, तो बच्चा बहुत जोर जोर से रोने लग जाएगा। सो, अगर आप जेंटली पाव पे पानी डालते हो और बच्चे को बताते हो चलो अभी हम लोग नहाने वाले हैं, if you feel baby is very comfortable, go ahead with that water. फिर आपने पूरा बॉडी क्लीन किया, जेनाइटल्स के यहाँ पे आपको बहुत अच्छे से क्लीन करना है। याद रखना बहुत जोर से मूवमेंट नहीं, प्रेशर नहीं। साबुन उस जगह पे या किसी भी जगह पे प्रिफरेबली डायरेक्टली नहीं लगाना है, आपको सोप लेना है, हाथ पे लगाना है and then properly put it on your baby's body. Is soap compulsory? क्या हम लोग कोई आटा यूज कर सकता है बच्चे को नहलाने के लिए? The answer is yes. मसूर दाल का आटा is very good for baby. तो आप मसूर दाल के आटे में थोड़ा सा दूध का मलाई डाल के उसका पेस्ट बना के उससे भी बच्चे को नहला सकते हो। बट आपको थोड़ा सा पैच टेस्ट करना पड़ेगा। एक दो दिन किसी स्पेसिफिक जगह पे लगा के यूज करो, बच्चे को रैशेस नहीं आ रहे, then you can go ahead. Okay, फिर एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट हो गया फेस। फेस का क्लीनिंग बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो फेस पे याद रखना कभी भी डायरेक्ट पानी पोर नहीं करना है आपको। तो आप जेंटली हाथ पे थोड़ा सा साबुन ले लो, यहाँ पे लगा लो, हाथ पे पानी लेके वो एरिया क्लीन कर दो। फिर आपको आँख के यहाँ से नीचे क्लीनिंग करना है और जेंटली आँख पे से भी पानी, सो पानी में हाथ डिप करके जस्ट जेंटली। उसके बाद नाक में से अगर कुछ गंदा है तो आपको क्लीन करना है। नाक के नीचे के लिप्स को जेंटल मसाज एट लिप्स नीचे, फिर कान के यहाँ का क्लीनिंग, कान के पीछे बच्चे के यहाँ पे क्लीनिंग और ये एरिया का क्लीनिंग। तो मस्त हाथ पे पानी लेके प्रॉपरली क्लीन कर देना है। फिर आपको बच्चे को टर्न करना है और फिर भी सेम, because बच्चे का याद रखना नाक और ब्रीदिंग पैसेज दोनों पाव के बीच में आना चाहिए। Then you ask somebody to pour water and you just do tap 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 tap. फिर पीछे वाले बॉडी पे सेम साबुन ले लो, हाथ पे रब करो, फिर बच्चे के बॉडी पे लगाओ and then just wash the body and then turn. फिर आपके हाथ में फिर आपके हाथ में जो भी टॉवेल या जो भी चीज़ आप लोग लेके बैठे हुए हो, जस्ट टेक it और बच्चे को जेंटली उसमें नेक से उठा के उसमें रैप करके फिर आप लोग पास में ले लो और फिर आप बच्चे को ड्राई कर सकते हो। ये हो गया जब भी आपके पास कोई हेल्प अवेलेबल है। अभी सेकंड वे में करेंगे जहाँ पे आपके पास अगर हेल्प अवेलेबल नहीं है तो आप कैसे कर सकते हो। Okay, lot of girls are not comfortable floor पे बैठने के लिए, माइट बी सीजर के स्टिचेस, नॉर्मल डिलीवरी के स्टिचेस जो भी है। तो आप एक छोटू सा टेबल, मैंने यहाँ मैंने यहाँ पे एक छोटा सा टेबल लिया हुआ है मेरे बैठने के लिए, उसके ऊपर आप लोग बैठ सकते हो। ये थोड़ा सा रेस्ट टेबल है। अगर ये ऐसा टेबल नहीं है आपके पास तो आप कमोड को क्लोज करके उसके ऊपर भी टब रख के बच्चे को नहला सकते हो। फिर ये मसाज किया हुआ बच्चा है मेरे पास, बच्चे को सिर्फ ऐसा पकड़ा, टब में आप लोग पानी लेके रख सकते हो, साबुन लगाया और सिर्फ वॉश किया। नेक याद रखो मैंने सपोर्ट करके पकड़ा हुआ है, वॉश कर दिया। इसी समय मैंने फेस भी वॉश कर लिया। फिर बच्चे को टर्न किया, याद रखना बहुत फर्मली पकड़ा हुआ है, और नीचे का बॉडी वॉश कर दिया and then you can take your baby. उसके बाद ये पानी सिर्फ आपको चेंज करना पड़ेगा because साबुन आपने वॉश किया हुआ है। फिर वापस थोड़ा सा फ्रेश पानी ले लो। आप एक बकेट में साइड में पानी रख सकते हो, ताकि ये पानी डालने के बाद आप उस बकेट में से थोड़ा सा चार से पाँच मग पानी ले लिया। फिर बच्चे को अंदर रखा, याद रखना नेक सपोर्टेड है, और नीचे पानी में से बच्चे को सिर्फ प्रॉपरली पूरा बॉडी एक बार वॉश कर लिया। तो ऐसे भी आप बच्चे को नहला सकते हो। और एक ट्रिक है, third way of making your baby bath. Table निकाल दिया, आप लोग छोटे टेबल पे बैठ सकते हो। याद रखना मैंने कॉन्स्टेंटली अपने थाइस पे टॉवेल डाला हुआ है because आपके कपड़े गीले नहीं होने चाहिए इसके लिए। ओके, तो बच्चे को टब में, because बच्चा बहुत छोटा है, नेक सपोर्टेड नहीं है, आप लोग आपका कोई भी टर्किश टॉवेल लेके उसका रोल कर सकते हो और उस रोल को आप लोग टब में यू शेप में रख सकते हो और फिर बच्चे को टब के अंदर रखो।
See this, इसका सबसे बड़ा एडवांटेज क्या होगा पता है? Because जब भी नई मम्मा बच्चे को पकड़ती है तभी कभी कभी डर रहता है कि नेक सपोर्टेड नहीं रहा तो, बच्चे को कहीं पे ये लग गया तो, मेरे हाथ से गलती से कभी बच्चा स्लिप हो गया तो, तो वो यू रखने की वजह से आपका बच्चा काफी कंफर्टेबल रहेगा अंदर और आप बच्चे को बहुत अच्छे से नहला सकते हो। तो आपने ऐसा रखा, पानी डाला, साबुन लगा दिया बच्चे की बॉडी के, so you just put the soap, धो दिया, बच्चे को जेंटली ऊपर लिया टॉवेल पे, इसमें जो भी पानी था वो निकाल दिया, वापस बच्चे को रखा, फ्रेश पानी लिया, बच्चे को नहलाया and you will be done with. तो ये एक ट्रिक भी बहुत अच्छे से काम आता है। Next trick that you can use, ये मेरे बच्चों का बादिंग चेयर है। बेसिकली मेरे हस्बैंड के एक फ्रेंड ने हम लोगों को गिफ्ट दिया था जब मेरी बड़ी वाली डॉटर पैदा हुई थी। I think this has been a wonder. अभी अभी मतलब मेरी बड़ी वाली डॉटर सात साल की होने तक वो इसके ऊपर ही हेड वॉश करते थे। तो इसके ऊपर राइट फ्रॉम आपके न्यूबॉर्न बच्चे को नहलाना काफ़ी कंफर्टेबल हो जाता है। ये मदर केयर में मिलता है, मीमी का मिलता है, मी एंड मॉम्स में मिलता है। तो I think आपको रेगुलरली फर्स्ट करा I have got this particular chair. So basically ये फोल्ड होके आप कहीं पे भी डाल सकते हो। You can see this is used chair, मैंने इसको इतना ज़्यादा यूज़ किया है जिसका कोई लिमिट नहीं है। तो आप इसको खोल सकते हो। मसाज किया हुआ बच्चा है आपके पास, आपने बच्चे को इसके ऊपर रख दिया, हाथ रखा हुआ है। बहुत सारे अभी के जो लेटेस्ट चेयर है उसमें यहाँ पे छोटा सा पिलो भी आता है, तो उसके साथ भी रख सकते हो। I have seen one chair जिसको यहाँ पे बेल्ट भी आता है बच्चे को स्ट्रैप करने के लिए। सो आप एक्सप्लोर कर सकते हो आपको क्या ज़्यादा कंफर्टेबल है। सो, बच्चे को इसके ऊपर रख के keep your hand on chest और बच्चे को बहुत अच्छे से नहला सकते हो। फिर यहाँ पे हाथ रख के सिर भी वॉश कर लिया, बच्चे को थोड़ा सा उठा के बैक वॉश कर लिया और एकदम proper clean. In fact I always say कि कोई मेरे हस्बैंड को भी अकेले को बोल दे कि आप अकेले नहला दो तो भी इसके ऊपर नहलाना is very easy. So bathing chair also can be a very good idea. I repeat few of the things जो बहुत कॉमन क्वेश्चन है सब लोग के नहाने के बारे में। बच्चे को नहाने का पानी should be a comfortably warm, एकदम हॉट पानी की धुआं धुआं निकल रहा है ऐसे पानी से बच्चे को नहीं नहलाना। पानी पहले बच्चों के पाँव के ऊपर पोर करना और समझ लेना are they comfortable और not. Preferably मालिश के बाद बच्चे को नहलाते वक्त सोप यूज करना which are specially design for kids. Always prefer something that is homemade और जिसमें ज़्यादा केमिकल्स नहीं यूज्ड है।
अगर आप में से किसी को my dvija का सोप चाहिए तो आपको W W W dot my Dvija dot com पे मिल जाएगा। उसके बाद अगर आपको आटा यूज करना है तो आप मसूर दाल का आटा विथ क्रीम, मसूर दाल का आटा is plain, आप उसको मिक्सी में पीस दो, उसके साथ थोड़ा क्रीम डाल के उसका पेस्ट बना के उससे भी बच्चे को नहला सकते हो। बट उसके लिए पैच टेस्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ताकि अगर आपके बच्चे को सूट नहीं होता है तो you can just have a look at the whole thing. एक मलमल का पतला कपड़ा आपके पास होना बहुत ज़रूरी है, इसमें से कोई भी चीज़ आप यूज़ कर सकते हो। किन मम्मा ने मुझे पूछा था क्या हम लोग बेसिन पे मतलब सिंक पे डायरेक्टली बच्चे को पकड़ के नहला सकते हैं? The side effect is नल अगर गलती से बच्चे को लगा तो, because बहुत सारी बार हम लोग नए नए ममाज है तो खड़े रह के बेसिन पे बच्चे को नहलाना may not be very comfortable. जैसे मैंने आप लोगों को बताया चेयर के ऊपर या कमोड के ऊपर आप बच्चे को रख सकते हो, तो आप ऐसे छोटे चेयर टेबल के ऊपर भी बैठ सकते हो, या तो फिर आप थोड़े बड़े टेबल के ऊपर बैठ के बच्चे को कमोड के ऊपर टप रख के उसके ऊपर भी नहला सकते हो अगर आपको नीचे बैठना कंफर्टेबल नहीं है। So make your bathing a wonderful experience. याद रखना, नहाते वक्त डरी हुई मम्मा कंफर्टेबली नहीं नहला सकती है, तो माइट भी एक दो बार थोड़ा सा कॉन्शियसली नहलाओ, बट उसके बाद माइट भी गाना गुनगुनाना, जैसे हम लोग बोलते हैं ठंडे ठंडे पानी से नहाना चाहिए, ये एक एग्जाम्पल हुआ। मेरा आवाज़ बहुत अच्छा नहीं है, किसी का भी आवाज़ अच्छा होने की ज़रूरत नहीं है। सो, थोड़ा सा गाना गुनगुनाओ, बच्चे से बात करो, थोड़ा सा पानी में स्प्रिंकल करो। अगर आपके बच्चे को खेलना बहुत पसंद आ रहा है पानी में, तो जैसे मैंने बोला टॉवेल का रोल लगा के बच्चे को थोड़ी देर पानी में खेलने दो। यस, इससे बच्चा और भी कंफर्टेबल होता है, बच्चे के लिए एक्सरसाइज हो जाता है, मसल्स रिलैक्स हो जाता है और बच्चा नहाने के बाद बहुत अच्छे से सो सकता है। कुछ बातें प्रिकॉशनरी याद रखना, स्ट्रेचेस करते वक्त, बच्चे को नहलाते वक्त, मालिश के वक्त या सेक देते वक्त कभी भी बच्चे को ऐसे डायरेक्ट उल्टा नहीं लटकाना है। Always neck should be supported. जैसे सेक भी देते हुए हम लोग बोलते हैं कि बच्चे को ऐसे जेंटली मूव करो, चेस्ट के ऊपर हाथ रखे उल्टा, नेक के ऊपर हाथ रखे उल्टा। मालिश करते वक्त भी नेक फर्मली पकड़ा होना चाहिए, नहलाते वक्त भी नेक फर्मली पकड़ा हुआ होना चाहिए। अगर आपको लगता है बच्चा सटक रहा है तो कॉटन का कपड़ा यूज करो, सो that तेल की वजह से बच्चा स्लिप नहीं होगा। So this is all about baby bathing के अराउंड आप लोग क्या क्या कर सकते हो। बच्चे को नहलाओ, प्रीफरेबली मम्मास या पापा लोग एक बार तो भी, मतलब सुबह में या शाम में आप लोगों ने नहलाना। अगर शाम में नहीं नहलाने नहलाते हो, the way I said, mild stretches और स्पंजिंग ये आप लोग करो, because parents का टच बच्चों को बहुत ज़्यादा सिक्योरिटी देता है। So thank you so much all of you for watching this particular video. Have a great time and bye.